Hey guys, Professor Nidhi Trivedi है and today we are going to solve the example of turbulent flow क्योंकि एक sum तो exam में होता ही है turbulent flow का और हमने mark नहीं गवाने चलो जल्दी से start करते है जो भी sum मैं कर रहे हूं बच्चो फिलाल आपकी screen पे चल रहा है तो वीडियो को फिलाल post करें अच्छे से देख ले कि क्या sum में दिया गया है क्या find करना है तो चलो जल्दी से start करते है हमें यहाँ दी गई है एक rough pipe अगर आपकी syllabus में देखे तो फिलाल आपको एक turbulent flow chapter है और उसमें ही smooth pipe और rough pipe वाला concept है यानि एक turbulent flow है और यह एक rough pipe है जिसमें diameter है 600 mm पर सेकेंड जो भी value है वो हमें चाहिए meter में यानि इसको liter है उसको चाहिए meter cube में तो thousand से divide करेंगे तो मिलेगा 0.55 meter cube per second हमें दिया गया है wall roughness अगर आपको जानना wall roughness क्या होता है तो आपको देखना है hydrodynamically smooth boundary and rough boundary वाला concept जो मैंने नीचे description में दिया है तो हमें दिया गया wall roughness विच इस 3 mm ध्यान से देखे यह mm है है तो हम इसको भी convert करेंगे 0.003 meter हमें length दी गई है विच इस 1.2 kilometer यानि 1200 meter हमने kilometer से convert गया meter में हमें find करना है कि कितना power lost हो रहा है अब जब भी sum दिया जाए चाहिए कोई भी chapter हो कोई भी subject हो तो पहला काम हमें यह करना है कि हमें find क्या करना है तो हमें find करना है power lost फिर दूसरा हमें यह करना है कि कौन सी value है जिसमें power का हमें formula मिलता है तो हमें पता है एक formula है power equal to wqhf और you can say gamma qhf जहां hf है हमारा head loss फिलाल हमें discharge दिया गया है अगर discharge नहीं दिया गया होता तो हम continuity equation से find कर लेते q equal to area into velocity तो अभी जो major हमें find करना है वो है head loss यानि मुझे पता चल गया कि इसको find करना है तो पहले मुझे find करना है head loss तो head loss का formula क्या है flv square upon 2 gd अब इसमें भी मुझे पता चल गया कि मुझे find करना होगा पहले friction factor और friction factor for turbulent flow in drug pipe for turbulent flow in drug pipe जो निकुराट से ने दिया है 1 upon root f 2 log 10 r by k plus 1.74 यानि अब मेरे दिमाग में clear है कि पहले ये करना है फिर ये करना है और last में मुझे ये मिलेगा तो चलो जल्दी से start करते है तो जैसे कि मैंने बोला ये है friction factor for turbulent flow in drug pipe जो निकुराट से ने दिया है 1 upon root f 2 log 10 r by k plus 1.74 where r is your radius और radius equal to होगा diameter by 2 diameter हमें दिया गया which is 0.6 divided by 2 यानि 0.3 meter k is our wall roughness जो हमें दी गई है 0.003 meter तो सारी value जल्दी से लिख दें यहां अच्छे से 1 upon root f 2 log 10 r.3 और k हमें दिया गया 0.003 plus 1.74 अगर पहले इतना ही solve करेंगे तो आपको मिलेगा 5.74 अभी ध्यान से देखना है आपको जल्दी नहीं करना हमें mark नहीं करने 2 step बले ज़्यादा हो पर हमें अच्छे से करना है तो हम क्या करेंगे हमें find करना है f तो फिलाल मैं ऐसा करती हूँ कि इसको cross multiplication यानि root f उपर चला जाएगा 5.74 नीचे चला जाएगा यानि अभी जो मुझे मिलेगा वो root f होगा जो मिलेगा 0.1742 बच्चे गलती ना करें यह आपको f नहीं मिला यह आपको मिला है root f अब क्या करें दोनों साइट कर दीजे square यानि square करेंगे दोनों साइट तो यह हो जाएगा और इसका square करेंगे आप तो आपको मिलेगा 0.0303 समझ में आ रहा है अभी जो मिला है वो आपका friction factor है और यह dimension less है तो ध्यान रखे इसमें कोई dimension नहीं है यानि f equal to 0.0303 आपको मिल चुका है अभी हमने find करना है hf, hf equal to flv square upon 2 gd अगर आपके दिमाग में confusion है कि कौन सा head loss का formula मुझे use करना है 4 flv square upon 2 gd या flv square upon 2 gd तो आपको देखना है friction factor वाला वीडियो जो मैंने आपको बोला है और उसकी link description में है तो flv square upon 2 gd यानि friction factor हमने find किया है 0.0303 length है हमारी 1200 meter velocity अभी हमें नहीं दी गई है पर हम find कर सकते है कैसे q equals to ab होता है यानि velocity equal to q by a area होगा क्योंकि एक circular pipe है 5 by 4d square तो हमें discharge दिया गया है और diameter हमें पता है 0.6 square इसको solve करेंगे तो मिलेगा 1.945 meter per second और यहां रखे तब ध्यान रखे इसका square है क्या है बचो square है नीचे होगा 2 g की value 9.81 और diameter 0.6 है इसको अच्छे से solve करें तो head loss मिलेगा और जो होगा meter में 11.68 meter समझ में आ रहा है और जब भी sum करें तो ध्यान रखे जब भी को examiner अपका paper चेक करता है तो उसका ध्यान 2-3 चीजों पर ही होता है कि उसने कैसे formula यूज किया है किस तरह से sum किया है कि उसमें स्यादा rough work किया है साइड में और कुछ अच्छे से नहीं दिख रहा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए paper अच्छे से neat and clean होना चाहिए और खास आप वो देखते हैं ये unit समझ में आ रहा है तो unit ध्यान से देखते है तो please unit पर focus रखे और ये है power lost का formula wqhf यान w equal to होता है rho gqhf यहाँ water है यानि उसकी density होती है thousand g equal to 9.81 q हमें दियागा है 0.55 meter cube per second और हैडलाओ सब भी हमने find कि 11.68 इसको अच्छे से solve करेगे तो आपको मिलेगा 63019 watt अगर आपको kilowatt में चाहिए तो इसको क्या करना होगा 1000 से divide करे यानि यह हो जाएगा 63.02 kilowatt kilowatt आपको अच्छे से समझ में आया है और इसकी अलग तरह के हमने जो भी sum किये उसका playlist है वो भी check करें जो मैंने description में दिया है प्लीज वीडियो को like करें share करें and subscribe करना ना भूले